नमस्कार मित्रो मित्रो आजना वीडियो मा आपने वाद करशू ट्रांस्फोर्मर नी एफिसेंसी औने रेग्यूलेशन वीशे तो ट्रांस्फोर्मर नी एफिसेंसी एलेके कार्यक्षम्ता औने तेना रेग्यूलेशन वीशे आगड ना वीडियो मा आपने ट्रांस्फोर्मर नो परिचय, कारिय पद्धती, प्रकारो, EMF समीकरण तेमाज अलग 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 ट्रांस्फोर्मर ने लगती टम्स विशे ना वीडियो जोई चुकिया छिए तो आजना वीडियो मा तेना थी आगड़ आपने ट्रांस्फोर्मर नी एफिशेंसी अन्ये रेग्यूलेशन विशे माहिती मेर्वीशू तो मशिन नी एफिशेंसी याटले शू तो कोई पन इलेक्ट्रिकल मसीन नी एफिसेंसी तेना वोट मा के किलो वोट मा आउटपूट पावर औने इन्पूट पावर ना गुणोतर थी मेडवी शकाई छे बिए वस्तु जोई ए इन्पूट केटलू आपिये छिये औने आउटपूट केटलू मड़े छे ए बन्नेनों गुणोतर लए तो आपणने एफिसेंसी केटली छे ते ख्याल पड़ी जाई तो मेडवेल परिणामने जो सो वड़े गुणोवामा आवे तो तेनी परसेंटेज एफिसेंसी मेडवी शकाई छे हवे धारो के तमे तमारी मोटर साइकल अथा मोटर बाइक नी अंदर एक लिटर पेट्रोल पुरा हो छो अन्ने तेना आधारे तमे केटला किलोमीटर हारे जशे तो तेनी तमे एवरेज काड़ो छो तो इनपूट तमे एक लिटर पेट्रोल आपेलू हो ए तो आउट्पूट मा केटला लिटर ना प्रमाण मा तमारी गाड़ी केटला किलोमीटर चाले शे तो एफिसेंसी थाई क्या वाई तो मसीननी एफिसेंसी मा पने वुँ जोई शे कि इनपूट पावर केटलो आपिये शिये, तेना प्रमाणमा आउटपूट पावर केटलो मड़े छे इलेक्टरिकल मसीननी नेम प्लेट पर मसीननी एफिसेंसी परसेंटेज मा दर्शावेली होई छे एलेके कोई पर मशीन होई तो त्यानी कार्यक्षमता एलेके efficiency त्यानी nameplate पर होई छे हवे percentage efficiency एलेके टका तो output power और input power नो गुणो तर एना गुणियां 100 करो तो मशीन नी आउटपूट तेले के एनी एफिशेंसी केटली छे ते आपने परसेंटेज मां मड़े छे हवे आपने पर्टिकुलर ट्रांसफोर्मर नी एफिशेंसी विशे वाद करी सु तो अन्य तमाम प्रकार ना इलेक्रिकल मशीन नी सर्खामणी मां ट्रांसफोर्मर नी एफिसेंसी घणी वधारे होई छे तमने ख्याल च्छे के सुकाम वधारे हसे कारण के ट्रांसफोर्मर मां बदाज स्थीर भागो होई छे कारण के ट्रांसफोर्मर छे ते क्यों मसेन छे स्थीर मसेन छे तो तेमा कोई पन भाग फरतो होतो नथी एटले तेमा लोज खुबज ओछो थाई छे ट्रांसफोर्मर नी एफिसेंसी मोख्य बे टमसमा दर्शावामा आवे छे कई-कई छे ते जोईसू साधारण एफिसेंसी औने ओल्डे एफिसेंसी तो हवे आपने वाद करीशू साधारण एफिसेंसी वीशे तो ट्रांसफोर्मर ने जियारे सप्लाई साथे जोडवामा आवे त्यारे त्यमा आयन लोस, कोपर लोस वगेरे ना कारणे पावर अथ्वा सकती नो व्याई थाई छे त्येथी तेनी इनपूट सकती करता आउटपूट सकती हम्मेशा ओची होई छे ट्रांसफोर्मर नी आउटपूट सकती अने इनपूट सकती ना गुणो तरने तेनी एफिसेंसी कहे छे तो परसेंटेज एफिसेंसी वराबर्सूँ थाई तो ट्रांसफोर्मर नो आउटपूट पावर छेद मा ट्रांसफोर्मर नो इनपूट पावर गुणिया एलेके मल्टिप्लाई बाई हन्डरेड तो ट्रांस्फोर्मर नी साधारण एफिसेंसी पंचानु टकाटी अठानु टका जेटली होई छे एटले तेनो अर्थ ए थयो के ट्रांस्फोर्मर मा तेनी इन्पूट सक्तिना मात्र बेथी 5 टका जेटलोज लोस थाई छे ट्रांस्फोर्मर नी साधारण एफिसेंसी नी गणतरी करवा माटे तेना इन्पूट अने आउटपूट पावर नू मापन करवा करता तेमा थता लोस नी गणतरी करिने तेनी एफिसेंसी नी गणतरी करवाने रितने उत्तम मानवामा आवे छे एले के तेना लोस खास गणी लेवामा आवे अने पछी जो एफिसेंसी काड़वामा आवे तो ते पद्धती खुब ज उत्तम मानवामा आवे छे तो ट्रांस्फोर्मर मा मुख्य ब्ये प्रकार ना लोस थाई छे कोर लोस के जे ट्रांस्फोर्मर ना ओपन सर्किट टेस्ट थी सोधी सकाई छे अने कोपर लोस जे ट्रांस्फोर्मर ना सोड सर्किट ना टेस्ट थी सोधी सकाई छे ट्रांस्फोर्मर ना कोर एलेका आयन लोस अचड होई छे एक कोपर लोस लोड करंट ना सम्प्रमाण मा थाई छे ट्रांस्फोर्मर नू रेटिंग वी ए, के वी ए, के एम वी ए मा होई छे एकले ते संदर्वे तेनी एफिशन्सी कया सुत्र ना अधारे सोथी सकाइ, ते आपने जोईशू तो एफिशन्सी बराबर kva आउडपूट गुणिया पावर फेक्टर और छेद मा आउसे kva आउडपूट गुणिया पावर फेक्टर प्लस कोपलोस प्लस आयन लोस तो लोड ना प्रमाण औने पावर फेक्टर नी ट्रांसफोर्मर नी एफिसेंसी पर असर लेके लोड औने पावर फेक्टर नी ट्रांसफोर्मर नी एफिसेंसी पर केटली असर थाई छे ते जोईशू तो ट्रांस्फोर्मर नी एफिसेंसी लोड नी किम्मत अने लोड ना पावर फेक्टर पर आधार राखे छे विविद लोड पर अने अलग-अलग पावर फेक्टर पर ट्रांस्फोर्मर नी एफिसेंसी समझवी होई तो तेना माटे एक आपणे उधारण दवरा समझ सुू। 3x4 फूल लोड 0.8 लेगिंग पावर फेक्टर होई तो तेनी एफिशेंसी सोधो। वे एक कंडिशन आपेली छे फूल लोड यूनिटी पावर फेक्टर तथा 3x4 फूल लोड अने 0.8 लेगिंग पावर फेक्टर। तो हवे आहीं ट्रांस्पोर्मनू रेटिंग आपने के माहतू केवी है मारे केटला केवी है था तोके 25 सप्लाइ फ्रिक्वेंसी तो 50 हर्ट्स आयन लोड तोके 25 वोट फूल लोड कोपर लोड तोके 425 तेथी फूल लोड अने यूनिटी पावर फेक्टर उपर एफिशेंसी बराबर ट्रांस्पोर्मर नू ओटमा आउटपूट अन्ने ट्रांस्पोर्मर नू ओटमा इनपूट तो आउटपूट ना छेदमा आउटपूट प्लस आयन लोज प्लस कोपर लोज तो हवे 25 जातों तो 25,000 थासे आउटपूट 25,000 प्लस आयन लोज 255 आपेलो हतो अने फूल लूट पर कोपर लोज पर 425 आपेलो हतो तो हवे एना आधारे 25,000 ना छेद मां 25,700 आउसे तो 0.9727 एटले के 37.27 का एनी एफिशेंसी ठासे 0.9727 ने 100 वडे गुणो अटले 37.27 का एफिशेंसी आउसे हवे ट्रांस्फोर्मर नी महत्तम एफिशेंसी माटे नी सरत तो ट्रांस्फोर्मर मा आयन लोस अचड होई छे अने कोपर लोस छे ते लोड करंट ना वर्ग ना सम प्रमाण मा होई छे ट्रांस्फोर्मर पर जोडवा मावेला लोड अने पावर फेक्टर नी जे किमत्ते ट्रांस्फोर्मर नो आयन लोस अने कोपर लोस समान थाई ते स्थितिमा ट्रांस्फोर्मर नी एफिशेंसी महत्तम होई छे હવે વાદ કરીશુ આપણે ઓલ ડે એફિશ્યન્સી વીશે तो distribution transformer नी efficiency माटे आ टर्म वपराई छे कई आ ट्रांस्पोर माटे तो distribution transformer माटे तो distribution transformer हम्मेशा लाइन साथे जोडायेलू होई छे आ ट्रांस्पोर्मर नी secondary side माँ लोड जोडेल न होई तो पन प्राईमरी side हम्मेशा लाइन साथे जोडायेली रहे छे ते थी distribution transformer माँ आयन लोज सतत थया करे छे तेमा कोपर लोज लोड करंट पर आधार राखे छे एरले distribution transformer ना दिवस ना 24 कलाक दर्म्यान ना पावर आउटपूट अने 24 कलाक दर्म्यान ना पावर इनपूट ना गुणोतर ने तेनी all day efficiency कहे छे हवे percentage एलेके टकावारीमा all day efficiency बराबर transformer नू 24 कलाक आउटपूट छेद माँ transformer नू 24 कलाक नो इनपूट पावर गुणिया 100 हवे आपने वाद करीशू voltage regulation वी से तो transformer ना primary winding ने अचड वोल्टेज साथे जोड़ी तेनी secondary साथे load जोडवामा आवे त्यारे secondary winding माथी वीज प्रवाह पसार थाई छे winding ना अवरोध अने वीज रियक्टन्स ना कारणे तेमा voltage ड्रोप IR थाई छे आम लोड साथे ना secondary voltage नी किम्मत लोड वगर ना voltage नी किम्मत करता ओची होई छे तो voltage regulation एकले सुँ तो के सुनिय लोड थी फूल लोड सुधी ना voltage ना तफावत ने transformer नू regulation केहवामा आवे छे धारो के V0 ए नो लोड समये transformer नो secondary voltage छे हवे V बराबर फूल लोड समये transformer नी secondary ना voltage ते थी नो लोड थी फूल लोड समये voltage मा तफावत केटलो थाई दो के V0 माइनस V हवे आ voltage तफावत ने V0 थी भागवामा आवे तो regulation down कहे छे परसेंटेज रेगुलेशन डाउन बराबर V0 माइनस V छेदमा V0 मल्टिप्लाई बाई 100 परसेंटेज रेगुलेशन डाउन बराबर V0 माइनस V छेदमा V मल्टिप्लाई एलेके गुणा कार 100 वडे करवानों रहे छे ट्रांस्पोर्मर ना परसेंटेज रेगुलेशन पर थी तेनी गुणुवत तानो ख्याल मले छे एलेके वल्टेज रेगुलेशन नू जारे परसेंटेज रेगुलेशन थाई जाई छे त्यारे ट्रांस्फोर्मर ना जे गुणू वत्ता येले के कई कोलेटी नूँ छे तेना पर थी आपड़े जानी सकाई छे जो परसेंटेज रेग्यूलेशन नी किम्मत ओची होई तो ट्रांस्फोर्मर सारू के हवाई करण के एक सारू ट्रांस्फोर्मर ते कहवाई के लोड नी कोई पॉण स्थिती वक्ते सेकंडरी ना वोल्टेज ने अचर राखी सके तो मित्रो आज ना वीडियो मां आपने ट्रांस्फोर्मर एफिशेंसी औरने रेग्यूलेशन विशे माहिती मेडवी आशा राखू चुके आँ वीडियो तमने उपयोगी सावित थसे थेंक्यू